Hello friends, welcome back to our channel plantss space. आज हम बात करेंगे एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट के बारे में जो कि प्लूमेरिया है। इसको हिंदी में चंपा भी कहते हैं। प्लूमेरिया विंटर में अपनी सारी लीव्स गिरा देता है और जैसे ही स्प्रिंग सीज़न आता है इसमें दोबारा से ग्रोथ होती है और लीव्स आने लगती हैं। तो आपको विंटर्स में ये बिल्कुल सूखा हुआ दिखेगा, लेकिन धीरे धीरे इसमें लीव्स आने लगेंगी स्प्रिंग सीज़न में और जैसे समर आता जाएगा इसमें फ्लावरिंग भी होगी। देखिए इसमें छोटी छोटी फ्लावर बड्स आने लगी हैं, तो इस तरह से ये बड़ी होती जाएंगी धीरे धीरे। प्लूमेरिया पूरे समर सीज़न में और पूरे Rainy Season में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। आप इसको अपने गार्डन में ज़रूर ग्रो करें। प्लूमेरिया की बहुत सारी वैरायटी आती हैं, बहुत सारे कलर्स आते हैं। ग्राफ्टेड प्लूमेरिया आती है जिसमें इसके डिफरेंट कलर्स भी होते हैं। तो जो कॉमन प्लूमेरिया होती है वो देसी प्लूमेरिया होती है। ये इसकी लीव्स आप देख ही सकते हैं, आगे से गोल होती हैं और एक प्लूमेरिया की जो लीव्स होती हैं वो आगे से थोड़ी तिकोनी होती हैं। तो इस तरह से आप इसकी पहचान कर सकते हैं। ये देसी देसी प्लूमेरिया है और ये वाइट पे येलो शेड होता है। काफ़ी लाइट फ्लावर्स होते हैं इसके और इसमें एक मीठी फ्रेगरेंस भी आती है, काफ़ी अच्छी लगती है। तो आप तनाव मुक्त रहते हैं उस खुशबू से। तो इस तरह से लीव्स के बीच में से इसमें से एक फ्लावर स्टिक निकलती है जिसमें काफ़ी सारे हैं। बंच में फ्लावरिंग होती है इस पर। तो धीरे धीरे इसकी जो फ्लावर बड है वो बड़ी होती जा रही है। और आप इसको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें क्योंकि एक तो ये ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट है और इसमें बहुत ही मीठी खुशबू होती है और इसके द्वारा बहुत सारी बटरफ्लाई आपके गार्डन में आती हैं। इसके आप सारे कलर भी गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसमें पिंक कलर भी आता है और मिक्स कलर भी आता है, मल्टी कलर भी आते हैं। तो इस तरह से आप सभी कलर्स को अपने गार्डन में ऐड करें। प्लूमेरिया एक इजी टू केयर प्लांट है। इसके लिए आपको कोई भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये एक हार्डी प्लांट है और बिना खाद और बिना पानी के प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ करता है अगर ये ज़मीन में लगा हुआ है। तो ज़मीन में आपको ना तो इसको खाद देने की ज़रूरत है, ना इसे पानी देने की ज़रूरत है। प्लांट बहुत ही ग्रो, अच्छी ग्रोथ करेगा अपने आप ही। लेकिन जब हमारे गार्डन में और प्लांट्स होते हैं तो हम सभी को पानी देते हैं, तो हम इसको भी पानी देते हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें वाटरिंग ना ही करें बिल्कुल, लेकिन अगर आप इसमें कभी वाटरिंग करना भूल भी जाते हैं तो इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और अगर आपको इसको पॉट में ग्रो करना है तो आप इसको सैंडी सॉइल बिल्कुल यूज़ ना करें, इसको नॉर्मल गार्डन सॉइल लें, उसमें ही आप ग्रो करें।
क्योंकि जो सैंडी सॉइल होती है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है और ये जो प्लांट होता है ये काफ़ी बड़ा होता जाता है, हाइट बढ़ जाती है इसकी। और सैंडी सॉइल में जो ये इसकी जो स्टिक होती है, जो तना होता है, स्टेम होता है, वो इधर उधर भागेगा हवा से क्योंकि हिल जाएगा वो, इसलिए आपको इसको नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगाना है जो कि हार्डी सॉइल हो थोड़ी। तो देखिए ये पुराने फ्लावर्स आप इसके समय समय पे हटाते रहें क्योंकि इसके बंच में पुराने फ्लावर्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। तो इस तरह से तो आप इसको नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगाएं क्योंकि ये हार्डी प्लांट है। अगर आप इसको पॉट में ग्रो कर रहे हैं तो हल्का सा अगर आप इसको खाद देना भी चाहते हैं तो काऊ डंग भी दे सकते हैं या कंपोस्ट या किचन वेस्ट मैन्योर जो भी आपके पास हो आप दे सकते हैं। तो वैसे अगर आप इसको नॉर्मल गार्डन सॉइल में भी लगाएंगे तो प्लांट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और अगर आप इसको पॉट में ग्रो कर रहे हैं तो इसमें हल्का मॉइस्चर ज़रूर बना के रखें। वैसे तो ये हार्डी प्लांट है लेकिन आप हल्का मॉइस्चर इसमें बना के रखें। प्लांट को अच्छा लगता है पॉट में हल्का मॉइस्चर। और आपने इसको रोड साइड में देखा होगा, डिवाइडर वगैरह पे आपने इसको लगा हुआ देखा होगा। तो ये ऐसी जगह पे इसीलिए लगाए जाते हैं क्योंकि वहाँ पे डेली वाटरिंग नहीं की जाती, कोई भी नहीं करने आता वहाँ पे। तो बीच बीच में इसमें वाटरिंग होती है कभी कभी और खाद वगैरह देने का सिस्टम भी नहीं होता रोड के किनारे तो इसमें। तो इसीलिए ये सबसे ज़्यादा हार्डी प्लांट होता है। रोड के साइड में ग्रो करने के लिए ऐसे ही प्लांट को चूज़ किया जाता है जिसको ना तो ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है और ना ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है। और दिल्ली वगैरह में आपने इसको ज़रूर देखा होगा, साइड में बहुत लगा हुआ है दिल्ली में ये। तो बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है, तो डेकोरेटिव प्लांट भी है एक, इसीलिए इसको आप ज़रूर अपने गार्डन में लगाएं। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है इसका बंच पूरा जब ये खिलता है और मीठी खुशबू आती है तो ये बहुत ही सुंदर लगता है। तो इसकी हमारे पास दो वैरायटी हैं, ये पहली है तो इसमें कुछ इस तरह से फ्लावर्स आते हैं और ये काफ़ी लाइट वेट फ्लावर्स होते हैं। प्लूमेरिया की आप समय समय पे प्रूनिंग करते रहें क्योंकि इसमें से जितनी ब्रांचेस निकलेंगी उतनी ही ब्रांचेस पे अच्छी फ्लावरिंग होगी, सभी पे फ्लावरिंग होगी ब्रांचेस पे। तो इसीलिए इसकी आप समय समय पे प्रूनिंग करते रहें, तो उसमें से जितनी ज़्यादा ब्रांचेस निकलेंगी उतना ही सुंदर लगता है ये प्लांट। तो आप इसकी अगर हाइट को छोटा रखना चाहते हैं इसलिए भी आप इसकी प्रून करते रहें, नहीं तो इसकी हाइट काफ़ी बढ़ जाती है। तो ये ज़्यादातर टेरेस गार्डन पे ग्रो किया जाता है, आपने ज़्यादातर लोग के टेरेस गार्डन पे इसको देखा ही होगा। तो ये बेस्ट प्लांट है, धूप इसको पूरे दिन की चाहिए, पूरे दिन की भी आप देते हैं तो भी ठीक है, लेकिन कम से कम इसको चार घंटे की धूप ज़रूर चाहिए। तो देखिए केवल एक ही स्टिक है ये और ये हमने कटिंग से ग्रो की थी, काफ़ी अच्छा चल रहा है प्लांट।
और ये हमने नाइन टू टेन इंचेस के पॉट में ग्रो किया हुआ है अभी तो। और ये हमारा जीनिया है जो हमने आपको वीडियो में दिखाया था। इसकी एक वीडियो है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। देखिए पूरे हाथ के बराबर खिला हुआ है और ये लगभग डेढ़ महीने तक फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। ये फूल डेढ़ महीने महीने तक रहता है पूरे, बिल्कुल डहेलिया जैसे रहता है, उस तरह से ये आपके गार्डन में लुक देता है। और ये हमने सीड से ग्रो किया था, तो वो वीडियो आप ज़रूर चेक करें। काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग है और ये काफ़ी दिनों तक रहने वाला प्लांट है, तो गर्मियों में आप इसको ज़रूर ग्रो कीजिए। तो प्लूमेरिया के लिए सनलाइट कम से कम चार घंटे की और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी भी, और ना तो इसे ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत है, पर हल, बस हल्का सा इसमें मॉइस्चर बना के रखें। और फर्टिलाइज़र इसमें ज़्यादा कोई ख़ास नहीं चाहिए, बिल्कुल भी ना दें तो भी चलेगा, लेकिन अगर आपके पास फर्टिलाइज़र है तो आप इसमें काव डंग दे सकते हैं, कंपोस्ट दे सकते हैं, जो भी आपके पास है। तो ये प्लूमेरिया की दूसरी वैरायटी है जो कि काफ़ी अच्छी चल रही थी, लेकिन तो ये इस, कुछ इस तरह से हो गया है, आप देख ही सकते हैं इसकी हालत। तो देखिए नॉर्मल गार्डन सॉइल और काउडंग के मिक्सचर में हमने इसको ग्रो किया हुआ है। बिल्कुल सैंडी सॉइल आप इसकी ना रखें, इसको सैंडी सॉइल बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। तो देखिए इसकी हालत कुछ इस तरह से है, लेकिन इसमें न्यू शूट्स आने लगी हैं। देखिए इसकी जो लीव्स हैं वो आगे से थोड़ी तिकोनी है। तो इस तरह से हमारे पास इसकी दो वैरायटी हैं। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो साइड में बेल बटन आता है उसको ज़रूर प्रेस कीजिए, क्योंकि उसी से आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी और ऐसी ही अच्छी अच्छी जानकारी आपको मिलती रहेंगी। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए वीडियो कैसी लगी। Thank you.